हाई फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का राजस्तान एक्साम्स इन टैन मिनिट्स में और आज हम लोग बात करेंगे अर्थक्वेक यानी गुकम्प की उससे पहले कुछ जानकरी में सुरे स्टोलिया टेंडियर टीचिंग एक्सपिरियंस यह मेरा रेफरल कोड़ेज इसको यूज करके आप एडिविशन ले सकते हैं यह मेरा टेलिग्राम चैनल है जिस पर आप मेरा फूलो गर सकते हैं यहां अपर इंडिया के टोमोस्ट एजुकेटर्स के डेली लाइफ क्लासे होती है लाइफ टेस्ट होते हैं स्ट्रक्चर्ड कूर्ष है और अनलिमेटेड अक पड़िया अप्टोलिया 10 कोड यूज करके अडिविशन लेते हैं तो 10% डिसकाउंट के साथ आप वन येर के लिए 6300 गेंदर एडरोल कर पाएंगे जब टू येर के लिए आप देखेंगे तो 7560 गेंदर एडरोल्मेंट कर सकते हैं अर्थ को एक यानि बुकम का मतलब क्य तो जिसका मुखे कारण है परत्वी के आंतरिक भागों से यानि बुकम का समद मुखेते परत्वी के आंतरिक भागों से यानि एंडोजेनेटिक फोर्स के कारण से तो एंडोजेनेटिक फोर्स के कारण से या अंतरजाद बनों के कारण से जो अचानक due to sudden release of energy अचानक जो बिये तरंगे उत्पन होती हैं जैसे P-Waves हो गई, S-Waves हो गई, L-Waves हो गई इनने हैं Primary Waves, Secondary Waves या Love Waves के रूम में जानते हैं जो कि Bookamp बिये तरंगे हैं तो काफी खतरनाक होती है इनमें P-Waves जो हैं ये Primary Waves हैं इनकी सबसे ज़्यादा स्पीड होती है उसके बाद स्पीड S की होती है उससे सबसे कम स्पीड L की होती है यानि जब कभी भुकम पायेगा तो सते के उपर जैसे मालो की ये सते है यहाँ पर भुकम की उत्पत्ती होई इस जगे पे जहां से भुकम की उत्पत्ती होती है उस बिंदू को focus बोलते हैं जहां से बुकम की उत्पत्ती यानि जहां से उर्जा का उत्गम होता है वो focus है या बुकम मूल है यहां से जो है यह उपर की तरफ जाएगा जहां पर सते पर सबसे पहले मेशूश होगा इस परश होगा उसे हम लोग इपी सेंटर के रूम में जाने गए इपी सेंटर या अधी के अंदर के रूम में जाने गए इपी सेंटर या अधी के अंदर के रूम में जाना जाए लैसे जहां पर सबसे पहले इस परश करेगी यानि बुकम पियत रही यानि जहां से उत्पन ही होती है वो गया वुकम मूल चाहं सबसे पहले पहुंसती है उसे इपी सेंटर यह गम सोटेस डिस्टिंस होगी यानि मिनिमम दूरी होगी लगबग 90 डिगरी के उपर होगा ही है यहां से पहले पहँचेगी लेकिन्स सबसे कम करेंगी उससे जदा S नुक्षान करेंगी और उससे जदा L करेंगी P waves होती हैं ये primary waves होती हैं और longitudinal waves मोलते हैं longitudinal waves का मतलब हो गया अनुदेर्दे तरंगों के रूप में जाना चाता है अनुदेर्दे तरंगों के रूप में S waves है इन्हें हम transverse waves के रूप में हो यानि ये अपने पास में अनुदेर्दे तरंगों के रूप में हो यानि यदे पन अनुदेर्दे तरंगों की बात करें तो ये धावनी तरंगों की तरीके से या sound waves की तरह होती हैं और अनुदेर्दे तरंगों का मतलब हो ये हो गया तो intensity के और speed जो है एक दूसरे के उल्टा है, speed सबसे ज़्यादा P की, उससे कम S की, उससे कम L की, और intensity सबसे ज़्यादा L की, उससे कम S की, और उससे कम P की होती है, वो कम भी ये तरण, जैसे देखो ये, सबसे पहले arrival time जो है, सबसे पहले P का होगा, उसके बाद कोन आएगी, S waves आएगी, और सबसे अंत में कौन सी आएगी, surface waves या इन्हे L waves के रूप में बोलता है, P waves और S waves क्योंकि पर्थवी के आंतरी भागों में चलती है, इसलिए इन्हें body waves के रूप में जानता है, जबकि S waves होती है, इन्हे surface waves के रूप में चानता है, सबसे खतरनाक होती है, सबसे अंत में पहुंसती है, P waves जो होता है, सब ही माद्यम में चल सकती है, solid में भी चल सकती है, liquid में भी चल सकती है, और gas में भी चल सकती है, लेकिन जो S waves है, ये cable solid यानि, शॉलिड मेडियम के अधरी चलने में सक्षा है यदि हम देखें P वेव सब जगे नहीं पहुंचती है ऐसा नहीं कि सब जगे पहुंचेगी जिसे यहां से फोकस से यह उत्पन हुई है यहां से यहां से यह आप देखोगे और यह यह इसका सेंटर है यहां से आप देख लो तो यह 90 डिग्री हो गया यह लगपक यहां पर आप काउंट करो तो यह 90 होआ तो यह 105 डिग्री हो गया यहां से आप देखोगे तो 105 तो यह 105 डिग्री से लेकर के 145 डिग्री के वीच में P तरंगे नहीं पहुंच पाती है तो P तरंगे नहीं पहुंचेगी तो ये P तरंगों के लिए shadow zone हो जाएगा यानि P waves का ये shadow zone के लाएगा इसी तरीके से इधर भी 105 degree से लेकर के आगे जुकाओगे तो 105 degree से लेकर के 145 degree तक P waves नहीं पहुंचेगी है उसके आगे फिर से परकट हो जाती है जिसका मुखे कारण है कि inner core में इनकी speed बढ़ती है और inner core फिर solid आता है जिसके कारण से इनकी density बढ़ती है तो इस तरीके से वापस परकट हो जाएगी केवल 105 से लेकर के 145 degree के बीच में ही परकट नहीं हो गी इसी तरीके से ASVM जोती है उनका settle zone 105 के बाद ये वापस आती नहीं है तो कि ये एक तरीके से core में जाती ही नहीं है तो कि outer core हम लोगों को पता है कि liquid distance के अंदर है लिक्विड में है तो यहां पहुंचेगी नहीं नहीं पहुंचेगी तो ये सिरफ 105 degree तक ही जाती है जैसे हम ये कह लें है कि यहां से आप यदि से देखोगे perpendicular line तो ये 90 degree है यहां से आप देखोगे 105 degree इस side में भी देखोगे तो 105 degree 105 degree से लेकर के यदि इसके ठीक opposite देखेंगे तो 180 degree 150 degree से 180 degree इतर 105 degree से 180 degree इतर दोनों तरप ही हम क्या कहेंगे कि ये सेडो जोन यानी चाया चेतर है तो S waves का चाया चेतर 105 से 180 degree है जबकि P waves का साया चेतर जो है वो 105 से 145 degree है यदि overall देखा जाए तो 105 से लेकर के 105 degree से लेकर के 145 degree के बीच में ना तो P तरंगे पहुँच पा रही है ना S तरंगे पहुँच पा रही है तो इस reason को earthquake जो है सेडो जोन के नाम से जानते है अर्थक्वेक सेडो जोन के नाम से जानते है ये ध्यान अगना है अभी कितने परकार के होते हैं सर तो 3 परकार के earthquakes होते है इसमें cello focus होते हैं, intermediate focus होते हैं और D focus के बुकम होते हैं cello focus होते हैं वो यानि जिनका उदगम के अंदर या जो focus है या उकम मूल है वो 50 km से ज्यादा गेराई में नहीं हो यानि 50 km से maximum गेराई हो intermediate का या मद्यवर्ती मूल हो गया मला 50 km से 500 km की range में कहीं पर focus है इसी तरीके से D focus होते हैं जो कि 200 km से ज्यादा गेराई में वो चिचले उदगम के अंदर के क्योंकि उपर से इनका संबंध होता है तो काफी ज्यादा चत्ती पहुंचाते हैं लेकिन जो 200 से 700 km वाले हो बहुत कम पहुंच पाते हैं इसी तरीके से हम नेक्स स्लाइट जोगी उसके अंदर इनका distribution देखेंगे जिसमें Convergent Plate Boundary के reason में हम देखेंगे कि सभी प्रकार के बुकम shallow focus के यानि चिचले उदगम के अंदर के भी आते हैं एक दूसरे के parallel इस तरीके से जारी होती है तो इनकी रगड लगने के कारण से बुकम के उत्पति होती है पर ज्यादा तर चिचले उतगम के अंदर के बुकम होते है जो जितना आपन ये कहेंगी focus उपर होगा वो ज्यादा उतना ज्यादा अपनी यह के सकते कि कमपन उत्पन करेगा EP Center के पास यह पहुंचेगे तो यदि आप 1 year के लिए enroll करना चाते हैं तो charges है 7,000 लेकिन यदि आप 2 year के लिए enroll करना चाते हैं तो charges है 8,400 लेकिन यदि आप ठोलिया 10 code यूज़ करेंगे आप एड़िशन लेना है तो ठोलिया 10 code यूज़ करेंगे जिससे आपको 10% discount के साथ परसनल guidance भी मिलेगा यह मेरा ओट्शब नमबर है जिस पर कोई issue तो आप मेरे को ओट्शब कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना है अपने दोस्तों क्षा शेर करना है कमेट करना है और आपके जो भी enroll करने वाले दोस्त बगरा है बेन भाईए उनको बोलना है इटोलिया 10 code यूज़ करके वो enroll कर सकते हैं बहुत बहुत अन्यवा थेंक्यू थेंक्यू वेरी मुच